नमस्कार and welcome you all to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently आप सब लोगों ने ये न्यूज़ सुनी होगी कि जो भारत के हाई कमिश्नर हैं टू यूके, ये जा रहे थे ग्लासगो के एक गुरुद्वारे में। रास्ते में इनको गलत तरीके से रोका गया, इनको अब्यूज किया गया, थ्रेटन किया गया और यहाँ पे आप देख पाओगे इससे रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल आपको मिल जाएंगे। और इंडियन गवर्नमेंट ने ऑन रिकॉर्ड प्रोटेस्ट भी किया है। ये कहा है कि जिस तरीके से हमारे हाई कमिश्नर के साथ बर्ताव हुआ है, उनको रोका गया एक गुरुद्वारा एंटर करने से, ये बहुत ही ज़्यादा गलत है। और मैं आपको इन डिटेल बताऊंगा कि यहाँ पर हुआ क्या है। वैसे मैं एक बात क्लियर कर दूं, इस सब इंसिडेंट से रिलेटेड एक वीडियो भी सामने आई है जहां पर जिन लोगों ने अब्यूज किया इंडियन हाई कमिश्नर को, वो लोग रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, दिखा रहे हैं कि हम इंडियन हाई कमिश्नर को गुरुद्वारे में नहीं जाने देंगे वगैरह। वो वीडियो मैं आपको नहीं दिखाने वाला क्योंकि इससे जो गलत एलिमेंट्स हैं उनकी ग्लोरिफिकेशन होती है। और इंडिया और यूके के रिलेशंस आप अगर देखें तो अभी भी काफी स्ट्रांग है। जो हाल इंडिया और कनेडियन रिलेशंस के साथ हुआ है, अभी वो स्थिति इंडिया यूके के साथ नहीं है। इंडिया कनाडा का जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है वो उसकी भी बातचीत टूट चुकी है। इंडिया यूके का जो एफटीए है उस पर बातचीत जोरों शोरों से आगे चल रही है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हुआ क्या है, यूके के जो एनालिस्ट हैं वो इस बारे में क्या कह रहे हैं कि हुआ क्या है यहाँ पर और क्या स्टेप्स हमको लेने चाहिए ताकि इन फ्यूचर ऐसा ना हो। तो काफी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। हाल ही में रशियन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि 2024 में जो इनका डिफेंस बजट होगा ये कितना परसेंट बढ़ जाएगा। ये बड़ी न्यूज इसलिए है क्योंकि रशिया का defence budget most probably India से बहुत ज्यादा बढ़ने वाला है। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस 70%, 50%, 30% या 100%। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख पाओगे ये हैं भारत के हाई कमिश्नर, मतलब के सबसे बड़े डिप्लोमेट इंडिया के टू the United kingdom. ये विक्रम साहब यहाँ पे हो गए इंडियन हाई कमिश्नर। और जब मैं कहता हूँ Indian high commissioner to UK, तो ये बेसिकली भारत को रिप्रेजेंट करते हैं चार देशों में। यूके आपको पता होगा चार कंट्रीज का ग्रुप है, स्कॉटलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड, वेल्स और इंग्लैंड। तो स्कॉटलैंड में ना दो बहुत ही इंपॉर्टेंट शहर है, एक तो है ग्लासगो। कई लोग सोचते हैं कि स्कॉटलैंड की जो राजधानी है वही ग्लासगो है क्योंकि ग्लासगो एक बहुत ही पॉपुलर सिटी है, मगर स्कॉटलैंड की जो राजधानी है ये एडिनबर्ग है। तो एडिनबर्ग की हम यहाँ पे बात नहीं कर रहे, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं ग्लासगो की। ग्लासगो में देखिए एक बहुत ही भव्य गुरुद्वारा है और वहां पे जो गुरुद्वारा कमेटी है उन्होंने इंडियन हाई कमिश्नर को इन्वाइट किया। आपने देखा होगा भारत सरकार के बहुत सारे मिनिस्टर्स, ऑफिशियल्स काफी बार ओपनली गुरुद्वारा जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाओगे पीएम मोदी जी गुरुद्वारे में, जयशंकर साहब, मतलब it is a very common thing. Indian government के मिनिस्टर्स, हमारे डिप्लोमेट्स बहुत फ्रीक्वेंटली गुरुद्वारे जाते हैं। इससे ऑब्वियसली कम्युनिटीज के बीच में गुडविल भी क्रिएट होती है। तो भारत के हाई कमिश्नर ग्लासगो के जो गुरुद्वारे हैं वहां पहुंचे। अचानक से क्या होता है कि कुछ रेडिकल लोग आते हैं, इंडियन हाई कमिश्नर को अब्यूज करना स्टार्ट कर देते हैं। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पे आप देख पाओगे थ्रेटन्ड एंड अब्यूज्ड।
Indian High Commission issue statement on Glasgow Gurdwara incident. हमारे हाई कमिश्नर को अगेन देखो, यहाँ पे बात सिर्फ विक्रम साहब की नहीं है, ही is representing India. ये बहुत बड़ी बात है कि भारत के हाई कमिश्नर के साथ ये सब हुआ। ये गुरुद्वारे जा रहे थे, गुरुद्वारे की जो कमेटी है उन्होंने इनको welcome कर रखा था। अचानक से कुछ रेडिकल लोग आते हैं, वो कहते हैं कि इंडियन हाई कमिश्नर को हम गुरुद्वारे में एंटर नहीं करने देंगे, इनको थ्रेटन किया जाता है, अब्यूज किया जाता है। और इंडियन हाई कमिश्नर ने डिसाइड ये किया कि ये जो रेडिकल लोग हैं ये पब्लिसिटी के लिए यहाँ पे आए हैं, ठीक है, होल्ला मचाने के लिए यहाँ पे आए हैं। तो इंडियन हाई कमिश्नर ने जब देखा कि ये सब लोग यहाँ पे आ चुके हैं, ये चुपचाप वापस गाड़ी में गए और वापस चले गए। इनका जो गुरुद्वारे का विजिट है ये कैंसिल हो गया था। और मैं चाहता हूँ यूके में जो एनालिस्ट हैं वो इस सब के बारे में क्या लिख रहे हैं ये आप देखें। ना यहाँ पे आप देख पाओगे ये ट्वीट है कॉलिन ब्लूम की। अब यहाँ पे आप कहोगे अच्छा कॉलिन ब्लूम ये कौन है? देखिए काफ़ी बार यूके गवर्नमेंट जब रिपोर्ट पब्लिश करती है ऑन सिक्योरिटी तो इनकी जो आप कह लो जो इनके आर्टिकल्स हैं, जो ये कमेंट्स करते हैं, जो इनका रिव्यू है, उसको मेंशन किया जाता है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे कॉलिन ब्लूम ये कह रहे हैं कि ब्रिटिशर्स को ये बात समझनी होगी कि इनके देश में हो क्या रहा है। So that we are clear, the Sikh Gurdwara committee in Glasgow Gurdwara put on a community reception to host the Indian High Commissioner. जो ग्लासगो गुरुद्वारा कमेटी है वो welcome कर रहे थे इंडियन हाई कमिश्नर को। अचानक से क्या होता है, एक group of out of the town जो लोग यहाँ पे आए थे, जिन लोगों ने इंडियन हाई कमिश्नर को अब्यूज किया, थ्रेटन किया, इनमें से कई लोग तो ग्लासगो के थे भी नहीं। एक group of out of town pro Khalistani activist turn up, physically intimidate the local Sikh community and try to attack the High Commissioner to London in his car, and they film themselves doing it and put it on their social media accounts. ये मैंने इसलिए आपको बोला कि जो उनकी फुटेज थी, जो उन लोगों ने खुद रिकॉर्ड करी है, वो मैं दिखाना नहीं चाहता, वो सर्कुलेट करना गलत है। आगे ये कहते हैं कि जो इनका ब्लूम रिव्यू है इसमें ये खुद हाईलाइट करते हैं कि मेजॉरिटी जो है ब्रिटिश सिख पॉपुलेशन की, ये अमेजिंग लोग हैं, दे आर अमेजिंग पीपल, मगर एक छोटी सी अग्रेसिव माइनॉरिटी है इनमें, इसी कम्युनिटी में ही, that are not representative of them. The UK government needs to do more to deal with these extremist fringe elements. और ये मैं आपको बता दूं, ये यूके गवर्नमेंट की एक सिक्योरिटी असेसमेंट की रिपोर्ट है। ब्लूम ने ये भी कहा था कि 2018 में ना कनेडियन गवर्नमेंट ने एक रिपोर्ट पब्लिश करी थी। इस रिपोर्ट का नाम था 2018 public report on terrorism threat to Canada. इस रिपोर्ट में पहले कनेडियन गवर्नमेंट ने खालिस्तानी एलिमेंट्स का मेंशन किया, बाद में प्रेशर के वजह से, पॉलिटिकल रीजन की वजह से इन्होंने जो ये मेंशन है ये रिमूव कर दिया। ब्लूम ने यहाँ पर यह कहा है कि जो गलतियां कनाडा ने करी थी वो गलती यूके को नहीं करनी चाहिए। ये कुछ एक हैंडफुल लोग हैं जो कंट्रीज के बीच में रिलेशंस खराब कर सकते हैं, कम्युनिटीज को डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे ब्लूम ने लिखा था Propagating hate and division, trying to brainwash youth to cause division and hate in India is really sad. तो इसलिए आप समझ गए होंगे कि ये इशू इतना सीरियस क्यों है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये इशू यूके के साथ रेस क्यों कर रही है, क्योंकि पहली बात तो इट इज़ वेरी डिसग्रेसफुल, क्योंकि थ्रेटन और अब्यूज ना सिर्फ इंडियन हाई कमिश्नर जो स्कॉटलैंड के एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे जो इनके साथ आए थे, उनके साथ भी सेम बर्ताव किया गया। और देखो एक बड़ा इंसिडेंट यहाँ पे अवॉइड किया गया है, ये बात साफ साफ लिखी है। The high commission said the attempt of the non local extremist element to violently force open the door of commissioner's car needs to be looked by the police and pointed out that only the quick reaction of one of the organisations who physically intervened prevented what could have been a bigger incident. Bigger incident ये हो सकता था कि अगर इंडियन हाई कमिश्नर को ये जो लोग थे जो ग्लासगो के बाहर से आए थे, जो थ्रेटन कर रहे थे, ये फिजिकली अटैक कर देते, ये बहुत बड़ी बात होती। एक हाई कमिश्नर को फिजिकली अटैक किया जाता है अगर मान लो यूके में, that would have been a huge issue. India हो सकता था उस केस में अपने हाई कमिश्नर को सिक्योरिटी रीजंस की वजह से वापस ही बुला लेता फ्रॉम यूके। तो घूम फिर के देखिए यहाँ पे बात आती है कि इंडियन हाई कमिश्नर को प्रॉपर सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी चाहिए। इससे पहले आपको याद होगा जो भारत का हाई कमीशन है लंदन में, उसके बाहर प्रोटेस्ट हुए थे, काफ़ी वीडियो सामने आई थी, इंडियन फ्लैग नीचे करने की भी कोशिश की गई थी, बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा ख़राब सीन सामने आए थे। उसके बाद हमने ये भी देखा कि जो यूके का हाई कमीशन है इन न्यू दिल्ली, उसके बाहर एक शौचालय बनाने की बात चल रही थी और जो सिक्योरिटी थी वो भी इनकी थोड़ी बहुत कम कर दी गई थी। तो अगेन ये बात यूके को समझनी होगी कि जिस टाइप की सिक्योरिटी ये प्रोवाइड करते हैं अमेरिकन ऑनवॉय को, बाकी ऑनवॉयज को, सेम टाइप की सिक्योरिटी इन्हें इंडियन हाई कमिश्नर को भी प्रोवाइड करनी पड़ेगी even while he is travelling, क्योंकि इन दी एंड इनकी सिक्योरिटी की जो जिम्मेदारी है ये यूके गवर्नमेंट पे आती है। तो ये टॉपिक देखिए अभी न्यूज में आने वाला है, देखना होगा कि यूके यहाँ पर क्या एक्शन लेता है, क्योंकि बड़ी बात है इंडियन हाई कमीशन को थ्रेटन किया गया और यहाँ पर वायलेंस भी हो सकता था, तो देखना होगा कि यूके कैसे रिएक्ट करता है इस इशू को लेकर। नाउ फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि रशिया अपना जो डिफेंस बजट है कितना परसेंट इंक्रीज करने वाला है 2024 में।
शॉकिंग है, न्यूज भी शॉकिंग है और ये रशिया कितना पैसा मतलब करने लगा है, सेवेंटी परसेंट इंक्रीज, वो भी शॉकिंग है। अच्छा, इससे ये दिख रहा है कि बाहर के देशों में अब गुरुद्वारे में भी जाना अब सेफ नहीं है। अगर हाई कमिश्नर के साथ ये हो सकता है तो एक आम इंसान जो जाएगा उसके साथ क्या हो सकता है वो सोचो। मैं तो ये सोच के घबरा रही हूँ।
हमने उस टाइप के वीडियोस भी देखे थे कहीं और कनाडा वगैरह में, जहाँ पे कोई बंदा जा रहा था, गुजराती, और उसको अंदर नहीं जाने दे रहे थे, उसे बुरा भला बोल रहे थे।
हाँ, हिंदू कोई, हाँ गुजराती, बहुत बदतमीजी की थी उन्होंने जब वो मेरे ख्याल से आ रहा था या वहां से होके आ रहा था कि जा रहा था।
या गुरुद्वारे में जा रहा जा रहा था।
भाई साहब ये तो पाकिस्तान वाला माहौल बन गया है, जो पाकिस्तान में अक्सर जो कोई बाहर की कंट्री में जाता है लीडर तो उसको चोर चोर बोलते हैं, लेकिन अब ये खालिस्तानी हाथ धोकर भाई पीछे पड़ गए हैं।
ऐसे ही है।
ये इंडियन इंडियन ऑफिशियल के भाई।
पहले कनाडा में, पहले लंदन में हुआ था, वो परचम उतारा गया था।
हाँ। हाँ।
उस पर तो इंडिया के मतलब इंडिया के अंदर जो इनका हाई कमिश्नर था ना, कनाडा इंग्लैंड वाला, उन्होंने फौरन ही बोला कि इस तरह करोगे तो हम इसको निकाल देंगे। उन्होंने फिर एहतजाज भी किया, फिर वो काम रुक गया। फिर कनाडा में ये काम इशू उठा, दो बंदे कत्ल हो गए, ऊपर इल्जाम तराशी इंडिया के। अब ये यूके में इधर गए हैं, यूके के अंदर दोनों हाई कमीशन अगर गुरुद्वारे को जा रहा।
यूके अच्छा ग्लासगो में गए हैं।
तो सही उत्तर यहाँ।
तो जी वीडियो होगी ख़त्म। यार ये वाकई में एक ना क्या इसको मैं कहूँ,
शोधी सी हरकत कह।
इसको अगर आसान अल्फाज में कहूँ कि जब हाथ ना पहुँचे तो कड़वे, हाथ ना पहुँचे तो कड़वी, मतलब आप ना यूके का हाथ नहीं पहुँच रहा इंडिया तक, तो वो जो है ना ओछे हथकंडे अपना रहा है, मतलब सामने घटिया हरकतें कर रहा है और लोअर लेवल लोअर तबका अपने आप को शो कर रहा है। इससे पता चला क्योंकि जो नफ्सियाती या मेंटालिटी लेवल है ना वो कितना ज़्यादा है, उनका मेंटालिटी लेवल भी।
जी तो व्यूअर्स, वीडियो हमने देखा, वीडियो था प्रशांत सर का, वर्ल्ड अफेयर का वीडियो था और उसका टॉपिक था कि इंडियन हाई कमिश्नर को एक गुरुद्वारा जाने से रोक दिया गया, वहाँ पे अब्यूज़ किया गया कुछ लोगों की तरफ से। हालांकि उनको एक दावतनामा जारी किया गया था उस गुरुद्वारे की कमेटी की जानिब से कि आप आइए और वहाँ पे कुछ तकरीबात जो उनकी हैं उसमें शामिल हो जाइए।
इनवाइट किया गया था।
तो देखिए ये एक कोई छोटा मुद्दा नहीं, ये एक बहुत ही बड़ी बात हुई है और इस पे uk government है उसको एक्शन अब लेना पड़ेगा। नहीं अगर वो इसके अगेंस्ट एक्शन लेंगे तो फिर कहीं ना कहीं वो भी कनाडा जैसे सूरत हाल का सामना उनको।